Hello guys, welcome back again. तो गाइस आज हम पढ़ने वाले हैं जैव संकेतक क्या होते हैं, बायो इंडिकेटर क्या होते हैं। तो हमारी सीरीज चल रही थी आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड जो बायोलॉजी बायोलॉजी की वैकेंसी आने वाली है, उसमें हम टॉपिक हैं पिक करके स्टडी करने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए जैव संकेतक से क्वेश्चन आते हैं, चाहे आपके फर्स्ट ग्रेड फर्स्ट ग्रेड हो या फिर सेकंड ग्रेड हो, ठीक है। तो यहाँ पे जानना जरूरी है सबसे पहले ये होते क्या हैं, तो वो मैं बताने वाला हूँ। साथ में कुछ हम एग्जाम्पल देखेंगे तो इसका हम बेसिक एक्सप्लेनेशन देखेंगे, ठीक है। तो जैव संकेतक होते हैं किसी भी स्थान विशेष पर उगने वाले पौधे उस स्थान पर उपस्थित आवासीय व्यवस्थाओं का एक सफल संकेत माने जाते हैं। जैसे अगर किसी पौधे को देखें तो किसी जगह अगर वो फल फूल रहा है, फुलफिल कर रहा है, तो उसे एक तरह से साइन मान सकते हो कि वो उस जगह की कंडीशंस के अकॉर्डिंग वहाँ पे एडेप्ट हो गया है, ठीक है। तो ऐसे अगर प्लांट को आप साइन के रूप में काउंट करते हो तो वो जैव संकेतक की श्रेणी में आ जाता है, ठीक है। अगर पर्यावरण दशा में कोई मानव परिवर्तन मानव जनित गतिविधियों से होता है तो वहाँ के आवास पर निश्चित रूप से प्रभाव पड़ता है, जो आगे चलकर वहाँ उपस्थित जीवन को प्रभावित करते हैं, ठीक है। क्योंकि जीवन है वहाँ पर उपस्थित पर्यावरण का सबसे अच्छा संकेतक हो सकता है, इसीलिए पौधे, पशु, वन्य जीव, सूक्ष्म जीवों को संकेतक कहते हैं, ठीक है। बेसिक सा है, कोई भी आ सकता है इसमें, आपके सूक्ष्म जीव आ सकते हैं, प्लांट आ सकते हैं, ये सब आपके क्या कहलाएंगे, जैव संकेतक की श्रेणी में आ सकते हैं। एकल पादप जाति, जीव संख्या या फिर समुदाय इत्यादि जहाँ उपस्थित होते हैं वहाँ के पर्यावरण के संकेतक होते हैं। अगर पादप संकेतक का काम करता है तो उसे पादप संकेतक कहते हैं, अगर जंतु करता है तो उसे जंतु संकेतक कहते हैं। मैंने अपनी कई वीडियोस में आपको कई प्लांट के नाम बताए हुए हैं जो किसी रीजन में किसी तत्व की संकेत को दिखाते हैं। जैसे अगर माने, जैसे लाइकेन है, ये दिखाते हैं SO2 प्रदूषण, जो SO2 है आपकी प्रदूषण से मुक्त एनवायरनमेंट में ये उगते हैं। आपकी तुलसी उगती है वो कॉपर की प्रेजेंस को दिखाती है। वायोला प्लांट है वो जिंक की उपस्थिति को दिखाता है। कौन सा? वायोला प्लांट, ठीक है। तो ये ऐसे प्लांट हैं जो किसी रासायनिक तत्व का संकेत दे रहे हैं। जैसे लाइकेन है और जिस स्थान पे हो रहा है तो उस स्थान को आप काउंट कर सकते हैं कि उस स्थान पे SO2 नहीं होगी। अगर आपकी तुलसी मिल रही है तो उस स्थान पे आप काउंट कर सकते हैं वहाँ पे कॉपर अच्छे से मिलेगा। ओके, पौधों पर जिन कारकों का प्रभाव पड़ता है वे पौधे उसे स्पष्ट रूप से दर्शाते हैं। किसी भी स्थान पर उपस्थित प्रभावी जाति उस क्षेत्र के पर्यावरण की सबसे अच्छी प्रमुख संकेतक होती है। यहाँ पर कुछ प्रमुख संकेतकों के उदाहरण दिए गए हैं। जैसा कि मैंने बताया, अगर कोई जाति किसी स्थान विशेष पर ग्रो कर रही है, फुलफिल कर रही है, तो उस जाति को आप संकेतक के रूप में काउंट कर सकते हैं। अब सबसे पहले हम देखें जलवायु संकेतक क्या है।
तो देखिए, किसी स्थान विशेष पर उपस्थित पादप समुदाय जलवायु का श्रेष्ठ संकेतक होता है। बिल्कुल सही बात है। जैसे अगर एग्जाम्पल में माने सदा हरित वन सर्दी और गर्मी दोनों ऋतुओं में भारी वर्षा के संकेतक हैं, जबकि घास के मैदान हैं गर्मी में अधिक और सर्दी में कम वर्षा के संकेतक हैं। ठीक है, जबकि मरुद्भिद प्लांट की उपस्थिति हमेशा कम वर्षा दिखाती है। तो आप वनस्पति से वर्षा की कंडीशंस को, को माप सकते हैं। तो यहाँ पे ये जलवायु संकेतक के रूप में काम कर रहे हैं आपका पादप समुदाय। ठीक है, दूसरा आते हैं अग्नि के संकेतक हैं। तो जैसे टेरिडियम फर्न है, उसकी जातियाँ हैं, जंगल में अग्नि के प्रभाव अत्यधिक अव्यवस्थित कोणधारी वनों की उपस्थिति के संकेतक हैं। ठीक है, तो जहाँ पे टेरिडियम फर्न आपको देखने को मिलेगा वो संकेत दिखाता है कि वहाँ पे आग लगने की संभावना हो सकती है। ठीक है, इसी तरह से अग्नि द्वारा जलाए हुए वनों में पाइनस कॉन्टोर्टा, टेरिस सिक्विनिला इत्यादि पादप प्रभावी वनस्पति के रूप में मिलते हैं। ठीक है, तो वहाँ उस जाति विशेष से आपने उस रीजन को स्पेसिफाई कर दिया है। ठीक है, तीसरा देखिए, ये जैव संकेतक कौन-कौन से मिल सकते हैं? पेट्रोलियम भंडार के संकेतक के रूप में मिल सकते हैं। जैसे यूसिलिंडस नामक प्रोटोजोआ की एक स्पीसीज है जो उस क्षेत्र में पेट्रोलियम भंडारों का संकेतक होती है। तो वैज्ञानिक इन चीज़ों का यूज़ करके, स्पेशल संकेतकों का यूज़ करके पेट्रोल के भंडारों को भी पता लगा सकते हैं। प्रदूषण के संकेतक हैं, जैसे कारा प्लांट है, वुल्फिया है, यूटिकुलेरिया है, ये जलीय पादप प्रदूषित पानी में उगते हैं। तो जहाँ पे इनकी आपको काउंटिंग संख्या होगी वहाँ के पानी को आप कैसा मानेंगे? गंदा मानेंगे कि वो पीने योग्य नहीं है। तो ऐसे प्लांट आप संकेतक के रूप में यूज कर सकते हैं, जिससे आपको पता चल जाएगा आप पॉल्यूशन वाइज संकेतक है या फिर जलवायु वाइज संकेतक है। तो इन इन अलग-अलग रीजन में आप इसे यूज कर सकते हैं। जैसे डायटम्स की उपस्थिति ये दर्शाती है कि वहाँ पे सीवेज का पॉल्यूशन है, तो डायटम्स जहाँ होंगे वहाँ पे सीवेज का जो पानी बहता है वहाँ पे ये होने की ट्राई करते हैं। तो उस प्लांट को आप पाके उस रीजन को स्पेसिफाई कर सकते हैं, उस स्थान विशेष को पता कर सकते हैं। अतिचारण संकेतक हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो ओवर ग्रेजिंग को दिखाते हैं। अतिचारण यानी कि हर्बीवोर होते हैं, जो आपके शाकाहारी होते हैं, वो घास के मैदानों को अत्यधिक मात्रा में क्या कर दें, ख़त्म कर दें। पोषण वहाँ पे चारण है वो बहुत ज़्यादा होके वहाँ आपकी घास के मैदान बिल्कुल ख़त्म हो जाएं और तब उसे बोलते हैं हम ओवर ग्रेजिंग। तो जैसे बाढ़ से खरपतवार है, जैसे एमेरेंथस है, चीनोपोडियम है, ये ऐसे घास स्थानों पर उगते हैं जहाँ पे पशु चारण अधिक होता है। ठीक है, जहाँ पर ओवर ग्रेजिंग हो जाती है वहाँ पे ये आपको दिखाई देते हैं। तो यहाँ पे जब भी आप ये खरपतवार देखेंगे तो आपको माइंड में क्या आएगा कि यहाँ पे ओवर ग्रेजिंग हो चुकी है।
ठीक है। <clears throat> कुछ प्लांट मैंने बता दिए हैं आपको जैव संकेतक के रूप में। तो हमने यहाँ पे बेसिकली देखा है कि इसकी परिभाषा क्या होती है, जैव संकेतक कौन-कौन हो सकते हैं। साथ में ही हमने पता किया है कि ये जलवायु संकेतक हो सकते हैं, अग्नि के संकेतक हो सकते हैं, पेट्रोलियम भंडार के संकेतक हो सकते हैं, प्रदूषण के संकेतक हो सकते हैं, या फिर अतिचारण को संकेत कर सकते हैं। तो हमने देखा कि जैव सूचक में आपके बायो इंडिकेटर्स में आपके प्लांट आ सकते हैं, ठीक है, जंतु आ सकते हैं, सूक्ष्म जीव आ सकते हैं, ये सब आ सकते हैं, ठीक है। तो <clears throat> हम ये सीरीज में दूसरा जो हमारा ये पार्ट रहेगा ये जैव संकेतक के रूप में रहेगा। आगे हम और भी ऐसी कई टॉपिक्स में बात करेंगे। मिलते हैं नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। थैंक्स।